Hello friends and dear students, Sharda Sadan के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। Today we are talking about gametogenesis and the part of gametogenesis, spermatogenesis and oogenesis. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है युग्मक जनन। युग्मक जनन की हम बात करेंगे और युग्मक जनन में हम पहला पढ़ेंगे शुक्र जनन। क्लियर? देखो गैमेटोजेनेसिस क्या होता है भाई, युग्मक जनन की आप बात करते हो तो क्या होता है? गैमेटोजेनेसिस, गैमेटोजेनेसिस या युग्मक जनन। युग्मक जनन का मतलब ये है ऐसी प्रक्रिया जिसमें युग्मकों का निर्माण हो जाता है भाई, युग्मकों का निर्माण हो जाता है। ऐसी प्रोसेस जिसमें युग्मक बन जाते हैं उसको आप युग्मक जनन कहोगे। अभी बात यह है कि सर डिवीजन कौन सा रहेगा, तो बच्चों डिवीजन इसमें दोनों रहेंगे। इसमें माइटोसिस डिवीजन भी रहेगा एंड मियोसिस डिवीजन भी रहेगा। माइटोसिस डिवीजन भी रहेगा, मियोसिस डिवीजन भी रहेगा, समसूत्री विभाजन भी रहेगा और अर्धसूत्री विभाजन भी रहेगा। ठीक है, गैमेटोजेनेसिस जो होता है वो दो तरीके से कंप्लीट होता है। ठीक है, गैमेटोजेनेसिस की अगर हम बात करें तो मेल के अंदर गैमेटोजेनेसिस जो होता है उसमें spermatogenesis की प्रोसेस होती है और फीमेल के अंदर ऊजेनेसिस की। तो मेल के अंदर spermatogenesis, spermatogenesis एंड फीमेल में ऊजेनेसिस, फीमेल में ऊजेनेसिस, spermatogenesis शुक्रजनन और ये अंडजनन, शुक्रजनन और अंडजनन। तो हम यहाँ कौन सा पढ़ेंगे? शुक्रजनन। पहले कौन सा पढ़ेंगे हम? शुक्रजनन। तो ये डायग्राम दे रखा है, ये शुक्रजनन की प्रोसेस के ऊपर दे रखा है। ठीक है, तो इसी को हम समझते हैं।
ठीक है, देखो जो spermatogenesis है या शुक्र जनन है, हिंदी में आप इसको क्या कह रहे हो? शुक्र जनन। शुक्र जनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें शुक्राणुओं का निर्माण होता है, ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण होता है। ठीक है, अब इसके अंदर जो शुक्र जनन की प्रक्रिया है वो किस प्रकार से कंप्लीट होती है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एक डायग्राम दे रखा है आपको, और ये ओवरऑल ये डायग्राम है, ये आपको ये समझा रहा है कि शुक्र जनन की प्रक्रिया किस प्रकार से कंप्लीट हो रही है। यहाँ पर पहले क्या होगा, यहाँ पर पहले शुक्राणु पूर्वी का निर्माण होगा, शुक्राणु पूर्वी का निर्माण होता है। शुक्राणु पूर्वी के निर्माण के बाद क्या होता है, शुक्र कायांतरण होता है। शुक्र कायांतरण, पहले शुक्राणु पूर्वी का निर्माण होता है, उसके बाद में शुक्र कायांतरण होता है। शुक्राणु पूर्वी क्या होता है कि भाई एक सेल से, एक सेल से मतलब शुक्राणु पूर्वी क्या होता है कि एक सेल से सिर्फ शुक्राणु पूर्वी, चार शुक्राणु पूर्वी का बनना। और शुक्र कायांतरण क्या होता है, जो बनने वाली जो शुक्राणु पूर्वी है उससे शुक्राणु का बनना, ये शुक्र कायांतरण कहलाएगा। तो पहले हम क्या समझाएंगे, पहले हम क्या समझाएंगे, शुक्राणु पूर्वी कैसे बनता है। तो शुक्राणु पूर्वी बनने की यहाँ पर तीन स्टेज हैं। एक तो होती है इसमें गुणन प्रावस्था, एक होती है वृद्धि प्रावस्था, ठीक है, और एक होती है मैचुरेशन फेज, परिपक्वन प्रावस्था। ऐसे करके तीन फेज होती है, गुणन, वृद्धि और परिपक्वन। ठीक है, तो इसको हम पढ़ते हैं अब। तो ये जो डायग्राम आपको दिखा रखा है, इसमें देखो ऊपर ही ऊपर जो सेल है वो स्पर्मेटोगोनिया है। कौन सी है? स्पर्मेटोगोनिया, ठीक है। और उसके नीचे मायोटिक डिवीजन दिखा रखा है। क्या दिखा रखा है? Meiotic division. तो सबसे पहले हम इनकी डेफिनेशन जानेंगे, ठीक है। अगर आपसे कोई ऐसे कहे कि पहले तो हमें ये परिभाषा बताइए कि गैमेटोजेनेसिस क्या होता है, युग्मक जनन क्या होता है, तो युग्मक जनन आप क्या बताओगे कि जो जनद है, जनद हैं, तो जनद में कौन से आएंगे? शुक्राणु जो जनद के अंदर हम बात करें तो वृषण और अंडाशय दोनों आ जाएंगे जनद में। उनकी जनन उपकला है, जनन उपकला दोनों में ही है। उनकी जनन उपकला की जो द्विगुणित कोशिका है उसमें पहले समसूत्री फिर अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जो बनता है उसको ही हम युग्मक कहते हैं। तो जनद जनद जो हैं, जो गोनाड्स हैं, उनकी जो उपकला है, जनन उपकला, जनन उपकला की जो कोशिका है पहले द्विगुणित होगी, उसमें समसूत्री तथा अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जो बनता है उसको हम युग्मक कहते हैं। इतनी बात हमारी ये हो जाती है यहाँ पे। फिर हम नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट बात ये है कि नेक्स्ट बात ये है, ठीक है, कि शुक्रजनन क्या होता है। spermatogenesis की बात करें तो शुक्रजनन क्या होता है। तो शुक्रजनन की अगर हम बात करें तो आप क्या बताओगे शुक्रजनन में? आप ये बताओगे कि जो वृषण है, वृषण है, वृषण के अंदर क्या है भाई? शुक्रजनन नलिका। क्या है? शुक्रजनन नलिका। शुक्रजनन नलिका की ओतकी देखते हैं तो उसमें होती है जनन उपकला। क्या? और जनन उपकला की द्विगुणित कोशिका जिसको हम कहेंगे प्रीमोर्डियल जर्म सेल। क्या कहेंगे? प्रीमोर्डियल जर्म सेल, आदि जनन कोशिका या प्रीमोर्डियल जर्म सेल। उसमें पहले समसूत्री विभाजन होगा और उसके बाद में जो सेल बनेगी उसमें वापस से अर्धसूत्री विभाजन होगा। इसके फलस्वरूप जाके आपके क्या बनते हैं? स्पर्म बनते हैं। और इस पूरी प्रोसेस को आप क्या कर रहे हो? शुक्रजनन। तो परिभाषा बनाओ, वृषण की जो शुक्रजनन नलिका है उनकी जो जनन उपकला है, जनन उपकला की आदि जनन कोशिकाओं में समसूत्री तथा अर्धसूत्री विभाजनों के फलस्वरूप शुक्राणुओं का निर्माण होना, इसे ही हम शुक्रजनन कहते हैं। पूरी डिटेल बोल दी, कहीं आप यहाँ आपसे बात बोल सकते हो, यहाँ से भी बात बोली जा सकती है, मैंने तो पूरी डिटेल बोल दी आपको, ठीक है। आई बात समझ में? अब हम इसकी प्रोसेस पढ़ते हैं, जो कौन कौन सी प्रोसेस है उनके बारे में हम जानते हैं, ठीक है।
थोड़ा सा इसकी विड्थ बढ़ा लेते हैं। देखो हमारे पास तीन प्रावस्थाएं होंगी, एक है गुणन प्रावस्था, एक है वृद्धि प्रावस्था और एक है परिपक्वन, परिपक्वन प्रावस्था। अब इनके तहत जो बनेगा उसको आप शुक्राणु पूर्वी कहोगे। शुक्राणु पूर्वी एक गोल कोशिका होती है और अगुणित होती है। इसमें बहुत सारे चेंजेस आते हैं जिसके फलस्वरूप शुक्राणु बन जाते हैं। इस प्रक्रिया को आप शुक्र कायांतरण कहोगे। तो पहले तो हमें क्या पढ़ना है, शुक्राणु पूर्वी का निर्माण। और शुक्राणु पूर्वी में पहले क्या आ रही है, गुणन प्रावस्था। देखो इस स्पर्मेटोगोनिया लिखा हुआ है, तो जो प्रीमोर्डियल जर्म सेल थी, प्रीमोर्डियल जर्म सेल है, वहां से हम बात करते हैं कि प्रीमोर्डियल जर्म सेल, जनन उपकला की जो प्रीमोर्डियल जर्म सेल है उसमें समसूत्री विभाजन हुआ। कौन सा? समसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप अनेक कोशिकाएं बनी। इन बनने वाली कोशिकाओं को आप स्पर्मेटोगोनिया कहोगे। क्या कहोगे? स्पर्मेटोगोनिया कहोगे। ठीक है, इतनी बात हो जाती है। इतनी बात होने के बाद आप ये जो देखो तीन कलर भी शो कर रखे हैं आपको, एक कलर ये है, एक कलर ये है, यहाँ तक है ना, फिर एक कलर ये, तीन कलर भी शो कर रखे हैं। ये आपकी पहली फेज हो गई, ये आपकी दूसरी फेज हो गई और ये तीसरी फेज हो गई। कुछ इस प्रकार से बता रखा। तो गुणन प्रावस्था में आप क्या बताओगे, जो प्रीमोर्डियल जर्म सेल है उसमें लगातार समसूत्री विभाजन होते हैं, जिसके फलस्वरूप अनेक, यानी शुक्राणु है वो एक तो बनेगा नहीं, संख्या ज्यादा होती है ना, सौ मिलियन के लगभग, ठीक है। तो लगातार समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप अनेक कोशिकाएं बनती है, इन कोशिकाओं को हम स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं।
ये जो कोशिकाएं होती हैं द्विगुणित होती हैं भाई, टू टू एन होती हैं, याद रखना आप। ये जो कोशिकाएं होती हैं द्विगुणित होती हैं, अभी भी द्विगुणित ही है ये। देखो अब यहाँ पर क्या होगा, आप वृद्धि प्रावस्था बता रहे हो तो वृद्धि प्रावस्था में क्या होगा, वृद्धि प्रावस्था में बहुत सारी स्पर्मेटोगोनिया सेल बन गई। इन स्पर्मेटोगोनिया सेल में एक सेल पोषक पदार्थों को ग्रहण करके आकार में बड़ी हो जाती है। ये वैसा ही है जैसा आपने उगोनिया वाला पढ़ा था, थोड़े से चेंजेस अलग रहते हैं उगोनिया में और इसमें, बाकी आप वही बोल रहे हो। इसमें बहुत सारी कोशिकाओं में से एक कोशिका आकार में बड़ी हो जाती है पोषक पदार्थों को ग्रहण करके, और बड़ी होने वाली कोशिका को आप कहोगे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। उसमें प्राइमरी ऊसाइट कह रहे थे आप, ऊ से अंड हो गया, स्पर्म से स्पर्म हो गया, सेम है। तो ये जो बनने वाली जो कोशिका है उसको प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स कहा जाता है। नाम जो है ये आप इंग्लिश में ही याद रख लो, ठीक है, क्योंकि ये जो नाम है वो हिंदी में लिख के आते हैं। तो प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट बन गया, क्या बन गया? यहाँ आपकी दूसरी फेज खत्म हो जाती है, ये वाली फेज खत्म हो जाती है वृद्धि प्रावस्था। अब तीसरी फेज स्टार्ट होती है जिसको हम बोलते हैं परिपक्वन प्रावस्था। परिपक्वन प्रावस्था में क्या होता है, ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बन गया, इसमें देखो ये दिखा रखा मियोसिस, यहाँ पे माइटोसिस था या माइटोटिक डिवीजन, तो मियोसिस फर्स्ट हुआ। मियोसिस फर्स्ट होने के फलस्वरूप दो सेल बनी, लेकिन अब टू एन नहीं, यहाँ पे एन एन दिखा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, वो बनने वाली जो सेल थी वो कैसी थी, अगुणित, क्योंकि डिवीजन कौन सा हो गया, अर्धसूत्री। कौन सा हो गया, अर्धसूत्री। अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप उसमें दो कोशिका बन गई है, ठीक है। इन कोशिकाओं को, इसको आप प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स कह रहे थे, अब इसको आप सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कह दो, दोनों का नाम सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, कोई नई चीज नहीं आई, ठीक है। अब शीघ्र ही इसके अंदर मियोसिस सेकंड भी हो जाएगा। जैसे ही मियोसिस सेकंड होता है तो एक सेल से दो सेल बन जाएगी, या आपने उसमें अर्धसूत्री विभाजन में पढ़ा था, समजात गुणसूत्र होते हैं वो भी बीच में से टूट जाते हैं। तो यहाँ पे ये बनने वाली सारी कोशिकाएं एन एन होगी, और इन कोशिकाओं को आप स्पर्मेटिड कहोगे। स्पर्मेटिड को आप हिंदी में कहते हो शुक्राणु पूर्वी। हमने यहीं तक बात की थी, शुक्राणु पूर्वी के बनने तक की, ठीक है। ये शुक्राणु पूर्वी से स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ स्पर्म ही होता है, शुक्राणु पूर्वी से स्पर्मेटोजोआ बन रहा है, तो इसको आप कह रहे हो spermiogenesis. spermiogenesis का हिंदी में नाम होता है शुक्र कायांतरण। क्या होता है, तो इनके दोनों यहाँ से ये जब बन जाते हैं तो इसमें स्पर्मियोजेनेसिस होता है, जिसके फलस्वरूप स्पर्म बन जाते हैं। अब ये स्पर्मियोजेनेसिस की जो प्रोसेस है, यानी स्पर्मेटिड से स्पर्मियोजेनेसिस की जो प्रोसेस है, ये बहुत डिटेल से आपके सिलेबस में नहीं है, नहीं तो इसमें कई चेंजेस होते हैं कि भाई इसके अंदर जो गोल्जी काय होता है उसके शीर्ष पे आ जाता है, केंद्र के ऊपर व्यवस्थित हो जाता है, एक टोपीनुमा संरचना बनाता है जिसको एक्रोसोम कहा जाता है। एक्रोसोम जो होता है वो शुक्राणु में अंडाणु भेदन का कार्य करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से, तो इतनी बात आपको समझ में आई, सिर्फ यहाँ तक बात की है मैंने, ये बात आप वैसे याद रखोगे। आप क्या बोलोगे? अचल, अचल गोल अगुणित शुक्राणु पूर्वी से चल पूंछ वाले शुक्राणु का निर्माण होना ही शुक्र कायांतरण कहलाता है। क्या कहा मैंने? अचल गोल अगुणित शुक्राणु पूर्वी से पूंछ वाले चल शुक्राणु का निर्माण होना क्या कहलाता है? शुक्र कायांतरण। क्या कहलाता है? ये शुक्र कायांतरण की प्रक्रिया हो जाती है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई आपको, क्लियर समझ में आई? नेक्स्ट हम देखते हैं, तो डायरेक्ट हम ये स्लाइड देख रहे हैं भाई, डायरेक्ट ये स्लाइड देख रहे हैं, ठीक है। देखो ये जो है ये आपको स्पर्म की स्ट्रक्चर दिखा रखी है, किसकी? डायरेक्ट स्पर्म की। स्पर्म की स्ट्रक्चर को हम डिवाइड करके चलते हैं। एक तो इसका हेड पार्ट होता है, एक नेक पार्ट होता है, एक मिडिल पीस होता है, एक टेल होती है। इसका जो हेड पार्ट होता है वो खुद दो भागों से मिलकर बना होता है। एक तो होता है इसमें एक्रोसोम और एक होता है इसमें केंद्रक। इसका जो नेक पार्ट होता है इसमें जो सेंट्रियोल होते हैं, दो प्रकार के सेंट्रियोल तारा केंद्र होते हैं, एक समीपस्थ और एक दूरस्थ। एक तो समीपस्थ और एक दूरस्थ तारा केंद्र होते हैं। क्या होते हैं? तारक केंद्रक। मिडिल पीस के अंदर आप याद रखोगे यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया का अरेंजमेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया का अरेंजमेंट होता है। और जो टेल होती है वो पतली हो जाती है, उसमें जो फिलामेंट होते हैं वो एक अलग तरीके से अरेंज हो जाते हैं। तो सारी यह बातें आपको याद रखनी है। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो देखो ये हेड पार्ट है, इस हेड पार्ट में दो चीजें कौन सी है, ये जो है एक्रोसोम है और ये जो है न्यूक्लियस है। ये पूरा न्यूक्लियस है, ये पूरा न्यूक्लियस।
ये पूरा न्यूक्लियस है, ये एक्रोसोम, ये न्यूक्लियस, ठीक है। अब जब शुक्राणु बनता है तो शुक्राणु बन रहा है तो क्या होता है, जैसे ये शुक्राणु पूर्वी है, ये शुक्राणु पूर्वी का केंद्रक है, तो इसमें गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया सभी पड़े हैं। तो इसका अतिरिक्त द्रव जब निकलने लग जाता है तो इसका जो केंद्रक होता है वो ऊपर ही ऊपर चला जाता है और ये जो गोल्जी काय है इसके ऊपर ऐसे कवर कर लेती है, और फिर ये इसकी जो वाल है वो इसको ऐसे कवर करके नीचे तक आ जाती है। तो एक प्रकार से शुक्राणु पूर्वी से ही क्या बनता है, शुक्राणु बनता है, यानी वो की वो चीजें इसी के अंदर। आप बोलोगे सर इसके अंदर ताराकाय कहाँ से आया, तो भाई ताराकाय इसमें था पहले से। कोशिका के अंदर कौन सी चीज नहीं होती है, सारी है, ताराकाय भी है। आप बोलोगे सर इसमें माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ से आए, इस कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया थे पहले से, तो वो अरेंजमेंट ही हुआ और कुछ नहीं हुआ। तो शुक्राणु पूर्वी से ये एक गोल कोशिका है और उससे पूंछ वाला बन गया ये शुक्राणु। बस इतनी सी बात आपको बतानी है। तो इसकी जो चीजें हैं वही काम आ रही है। तो शुक्राणु पूर्वी का जो केंद्रक है वो यहाँ पे आके सेट हो गया, और शुक्राणु पूर्वी के केंद्र में सेट होने के बाद ये जो एक्रोसोम है ये गोल्जी काय से बनता है। किससे बनता है? गोल्जी काय इसके आगे ऊपर आके ऐसे सेट हो जाता है। इसके बाद में इसमें कुछ झिल्लियां तो गोल्जी काय की होती है, और उसके बाद में पूरी कोशिका है वो भी तो उसके ऊपर सेट होती है। तो कुछ झिल्ली इसमें किसकी आ जाती है, उस कोशिका की प्लाज्मा मेम्ब्रेन की आ जाती है। समझ में आ रही है बात, मैं क्या समझा रहा हूँ, बात समझ में आई क्या? आई भाई? आप बता रहे हो कि ये जो केंद्रक है, ये जो केंद्रक मूव करके यहाँ आ गया इस कोशिका में, फिर ये जो गोल्जी का है नीचे पड़ा था ये इसके ऊपर सेट हो गया। इसके बाद में ये जो मेम्ब्रेन है वो ही दब के अंदर की तरफ चली गई, तो इसके ऊपर एक दो तीन चार झिल्लियां हो गई, हो गई ना। तो ये जो झिल्लियां हैं यहाँ पर, ये एक्रोसोम के ऊपर ये जो झिल्लियां हैं, एक्रोसोम तथा इसकी झिल्लियां, इनको गेलिया कैपेटिस कहा जाता है। कैपेटिस, गेलिया कैपेटिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक्रोसोम और केंद्रक, ये जो केंद्रक है और एक्रोसोम, यहाँ बीच में थोड़ी सी खाली जगह रहती है, इसको परफोरेटोरियम कहा जाता है। परफोरे, परफोरेटोरियम, परफोरेटोरियम कहा जाता है। क्या कहा जाता है?
यानी एक्रोसोम तथा उसके बीच की जो खाली जगह है, एक्रोसोम तथा केंद्रक के बीच की खाली जगह को क्या कहते हैं? परफोरेटोरियम। क्या कहते हैं? बात समझ में आ गई? एक्रोसोम जो होता है इसके अंदर विशेष प्रकार के स्पर्मलाइसिन एंजाइम पाए जाते हैं, स्पर्मलाइसिन। यहाँ पे आपको नाम याद रखना दो का, कौन कौन से हैं? एक तो हाइलुरोनिडेज और एक एक्रोसिन। एक तो हाइलुरोनिडेज और एक एक्रोसिन। हाइलुरोनिडेज का काम क्या है और एक्रोसिन का काम क्या है? देखो ये दोनों ही, सबसे पहले जो अंडाणु उससे कौन टकराता है? एक्रोसोम ही टकराता है। टकराने के बाद जो अंडाणु है उसके ऊपर भी बहुत कठोर कवच होता है। कोरोना रेडिया और जोना पेलेसिडा जो है उनका कठोर कवच रहता है। आपने पढ़ा कोरोना रेडियाटा और जोना पेलेसिडा का कठोर कवच पाया जाता है। ये जो कठोर कवच होता है ये ऐसे नहीं टूटता है। तो ये जो एंजाइम होते हैं ये इनको तोड़ने में मदद करते हैं। हाइलुरोनिडेज कोरोना रेडिएटा को तोड़ता है, याद रखना, कोरोना रेडिएटा को। और एक्रोसिन जो होता है जोना पेलुसिडा को तोड़ता है। एक्रोसिन जोना पेलुसिडा को तोड़ता है और हाइलुरोनिडेज कोरोना रेडिएटा। इसके न्यूक्लियस की बात करें तो इसके न्यूक्लियस में ज़्यादा चीज़ें नहीं होती। इसके न्यूक्लियस में आरएनए निकाल दिया जाता है अतिरिक्त कोशिका द्रव्य के साथ, क्योंकि ये जो सेल है ये बहुत भारी है, इसको हल्का होना पड़ता है, तो बहुत सारा अपना जो मटेरियल है बाहर निकाल देती है। आपने पढ़ा होगा कि शुक्राणु पूर्वी की अतिरिक्त कोशिका द्रव्य का विघटन करने के लिए सर्टोली कोशिकाएं काम आती हैं, आती है ना। तो सर्टोली कोशिकाएं कहाँ है? वहीं तो ये बन रहा है, वहीं तो बन रहा है, ये शुक्रजनन नलिकाओं में तो बन रहा है। तो सर्टोली कोशिकाएं इसका अतिरिक्त कोशिका द्रव्य बाहर निकाल रही हैं। तो इसमें ज्यादा कुछ होता नहीं, इसमें डीएनए होता है, ध्यान रखना। और एक क्षारीय प्रोटीन होती है प्रोटामीन, याद रखोगे प्रोटामीन, ये एक क्षारीय प्रोटीन पाई जाती है। और आरएनए इसमें नहीं पाया जाता, डीएनए प्रेजेंट रहता है, आरएनए निकाल दिया जाता है, याद रखोगे आप। ये इसका नेक पार्ट होता है। यहाँ पर नेक पार्ट में आप क्या बताओगे कि जो केंद्रक होता है, केंद्रक के नीचे, ये केंद्रक बहुत बड़ा है इसका, इसके हेड पार्ट में आधे से ज्यादा भाग केंद्रक घेर के चलता है। और यहाँ पर केंद्रक के जस्ट नीचे एक गर्त बन जाता है, यहाँ पर एक गर्त बन रहा है ऐसे, इस गर्त के अंदर जो यहाँ पर क्या था भैया, आप बोल रहे हो तारककाय, तारककाय जब फट, फटता है तो तारक केंद्र बना लेता है, दूर दूर भेज देता है कोशिका को विभाजित करने के लिए। तो यहाँ पर भी टूट कर वो दो बन जाते हैं। ये जो पास होता है इसके हेड के, उसको समीपस्थ तारक केंद्र, और थोड़ा सा नीचे होता है उसको दूरस्थ तारक केंद्र कहते हैं। दूरस्थ तारक केंद्र से अक्षीय तंतु निकल जाते हैं।
अक्षीय तंतु। अक्षीय तंतु कौन से? अरे स्पिंडल फाइबर वो कोशिका विभाजन करने के लिए वैसे भी बनाता है, तो ये सारे अक्षीय तंतु निकल के नीचे तक चले जाते हैं ऐसे। जैसे ये चले गए फिर माइटोकॉन्ड्रिया आता है, माइटोकॉन्ड्रिया इनके चारों तरफ ऐसे फीते की तरह लिपट जाता है, ऐसे चारों तरफ रिबन लाइक, ऐसे रिबन लाइक। इसको नेबेनकरण आच्छद कहा जाता है, याद रखोगे आप। माइटोकॉन्ड्रिया का इन अक्षीय तंतुओं के साथ लिपट जाना नेबेन करण आच्छद कहलाता है। यहाँ पे एक रिंग लगी होती है जिसको सेंट्रियोल रिंग भी कह सकते हो आप। ये माइटोकॉन्ड्रिया को पूंछ भाग में जाने से रोकते हैं। क्लियर? माइटोकॉन्ड्रिया इसके चारों तरफ लिपट जाता है, नेबेनकरण आच्छद बना लेता है। इसके बाद में ये जो मेम्ब्रेन है, कोशिका की मेम्ब्रेन जो है ना, ये भी इसके चारों तरफ सेट हो जाती है, ऐसे हो गई। जब ये सेट हो जाती है तो इस पतली झिल्ली को हम मैनचेट कहेंगे। क्या कहेंगे? मैनचेट कहेंगे। ये आपकी इतनी बातें इसमें हो जाती हैं। ने हेड हो गया, नेक हो गई, मिडिल पीस की बात कर रहे हैं हम। मिडिल पीस में आप क्या बताओगे? जो दूरस्थ तारक केंद्र है उससे अक्षीय तंतुओं का निर्माण होता है और उसके चारों तरफ माइटोकॉन्ड्रिया लिपट कर नेबेनकरण आच्छद बना लेते हैं तथा माइटोकॉन्ड्रिया के चारों तरफ एक पतली पतली झिल्ली सेट होकर क्या बना लेती है? मैनचेट बना लेती है। क्या बना लेती है? फिर पूंछ भाग को पढ़ते हो आप, पूंछ भाग जो होता है वो पीछे तक निरंतर रहता है और अपनी विड्थ के अनुसार पतला होता जाता है। इसमें अक्षीय तंतुओं की व्यवस्था नौ प्लस दो रहती है। कितनी रहती है? नौ प्लस दो। नौ प्लस दो यानी बाहर नौ रहते हैं ऐसे और बीच में दो रहते हैं। कुछ इस प्रकार से अरेंजमेंट रहता है इनके अक्षीय तंतुओं का। क्लियर? तो ये स्पर्म की स्ट्रक्चर थी। मेरे ख्याल से टॉपिक आपको समझ में आ गया। कोई दिक्कत रहे तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, बताइए कोई प्रॉब्लम रहे तो। ठीक है, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.